Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे masroom palak, लेकिन उसमें एक secret है। तो रेसिपी को पूरा देखिए, बिल्कुल स्किप मत कीजिए। चलिए अब बनाते हैं palak masroom.
सबसे पहले पानी गर्म करने के लिए बिठा लेते हैं। उसके बाद उसमें ऐड कर देते हैं धनिया और palak. दोनों को मैंने अच्छे से साफ़ करके पहले से ही रख लिया था। अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ, थोड़ा सा हल्का सा इनको बॉयल होने देंगे। बिल्कुल 80% पकाएंगे, 100% नहीं पकाएंगे। अब बस ये हो गया है, इसको निकाल लेंगे। ठंडे पानी में डालेंगे। बर्फ़ डाल के मैंने यहाँ पे पानी पहले से रखा था, उसमें डाल के धो के फिर पीस लेंगे। उसके बाद ऑयल लेंगे कम से कम 3-4 स्पून, उसमें थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा मिर्ची पाउडर ऐड कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे masroom. बहुत पहले मैंने इसको धो के साफ़ करके रख लिया था। अब हल्का सा नमक ऐड करेंगे, फिर इसको फ्राई करेंगे। ऐसे फ्राई किया हुआ हम खा सकते हैं, लेकिन आगे हम सब्जी बनाना है तो इसको सब्जी में ऐड करेंगे। अभी मैंने उसी कढ़ाई में ही 4-5 स्पून ऑयल ले लिया, आप चाहे तो कम कर सकते हैं। थोड़ा सा जीरा ऐड कर दिया, 2 लाल मिर्च को तोड़ के ऐड कर दिया और 2 हरी मिर्च को मैं यहाँ पे काट के ऐड कर रही हूँ। आप ध्यान रखिए, मिर्ची मसाला आपको जैसे पसंद है आप बिल्कुल वैसे ही ऐड कीजिए।
अब ऐड कर देते हैं प्याज।
अब मैं यहाँ पे आपको बता देती हूँ, मैंने 2 प्याज काटा है, 2 प्याज काट के मैं ऐड किया है। थोड़ा सा प्याज को फ्राई होने देते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन को आप काट के छोटे-छोटे टुकड़े में काट के आप ऐड कर सकते हैं या फिर उसको कूट के भी ऐड कर सकते हैं। अब सबको मिला के थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। प्याज और अदरक लहसुन पेस्ट को अच्छे से फ्राई करने के बाद यहाँ पे ऐड कर देंगे मसाले, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर और जीरा पाउडर। मिर्ची आप ध्यान रख के डालिए और थोड़ा सा ज़्यादा धनिया पाउडर हम डालेंगे यहाँ पे। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे ऐड कर देंगे टमाटर। मैंने यहाँ पे 2 टमाटर काट के लिया है। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो कढ़ाई के नीचे लग गया है वो भी साफ़ हो जाएगा अच्छे से टमाटर के साथ। यहाँ पे ऐड कर देते हैं नमक, ताकि टमाटर जो है जल्दी से पक जाए। नमक स्वाद अनुसार ऐड कीजिए। ध्यान रखिए पहले हम थोड़ा सा masroom में भी ऐड किया है। अब सबको अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए ढका देंगे ताकि टमाटर और सब कुछ अच्छे से पक जाए।
बस एक मिनट के लिए ही ढकाएंगे। टमाटर बहुत जल्दी पक जाता है। अब देखिए सब कुछ अच्छे से पक चुका है। हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब यहाँ पे हम ऐड कर देते हैं palak पेस्ट। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखिए बिल्कुल यहाँ पे आपको कच्चा पानी ऐड नहीं करना है। अगर आपको ज़रूरत पड़ती है तो फिर आप हल्का सा गर्म करके पानी ऐड कीजिए। अब थोड़ा सा ढका देते हैं ताकि अच्छे से पक जाए और मसाले के साथ घुल मिल जाए। ये था secret जो आप देख रहे हैं स्क्रीन में, ये है cheese. cheese को मैंने यहाँ पे ऐड किया है। आपके पास अगर cheese नहीं है तो आप फ्रेश क्रीम भी यूज कर सकते हैं। सब्जी में बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा, क्रीमी क्रीमी लगेगा, इसलिए मैंने यहाँ पे cheese ऐड किया है। अब आखिरी में हम ऐड कर देते हैं गरम मसाला पाउडर। अब हमारा जो palak है अच्छे से पक चुका है, masroom पहले से ही पक चुका था। अब बन गया बिल्कुल सब्जी रेडी है बिल्कुल सर्व करने के लिए। ये देख लीजिए कैसे लगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं
और एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।